हेलो स्टूडेंट्स, ये कम्युनिकेशन स्किल्स का वीडियो टू है, यानी कि सेकेंड वीडियो है, जिसमें हम अगले दस प्रश्नों को देखेंगे उस वेबसाइट पर जिसका जिक्र हमने पहले वीडियो में किया था। तो कम्युनिकेशन स्किल्स के दूसरे वीडियो में हम देखते हैं उन्होंने क्या क्वेश्चंस डाले हैं। वेबसाइट का नाम है www.iti50.com। उनको क्रेडिट देना ज़रूरी है because उन्होंने मेहनत की है और उन्होंने सैम्पल क्वेश्चंस ITI के सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स के लिए डाले हैं, जो बहुत जल्दी अपनी सीबीटी परीक्षा देने वाले हैं, फिटर इलेक्ट्रीशियन जैसे ट्रेड्स के। तो कम्युनिकेशन स्किल्स जो भाग है उसका सेकेंड वीडियो को हम आगे बढ़ते हैं। इसका पहला प्रश्न है, इट इज इम्पॉर्टेंट टू, ये महत्वपूर्ण है कि हम एक्सेप्ट करें, अंडरस्टैंड करें और मैनेज करें अपने इमोशंस, अपने भावों को। तो हमें ये सही लग रहा है पहला वाला पार्ट, इसका फर्स्ट चॉइस जो है वो सही लग रहा है। अगला, फिर भी हमें अगला पार्ट देखना चाहिए, क्योंकि आप जब भी कोई आपको एक चॉइस ठीक लगे फिर भी आप पूरे प्रश्न को पढ़ें। सीबीटी जब में इसका विशेष ध्यान रखें कि क्वेश्चन को पूरा पढ़ें, क्योंकि कई बार ऑल the above choice भी होती है और वो ऑल the above जो है वो कई बार सही आंसर भी होता है। तो इस क्वेश्चन में हमें पहला सही लग रहा है। दूसरा देखते हैं, accept, misunderstand and manage our emotions. तो पहला तो सही लग रहा है कि ग्रहण करना, समझना और मैनेज करना अपने भावों को, ये महत्वपूर्ण है, बिल्कुल सही लग रहा है। दूसरे में मिसअंडरस्टैंड लिखा है, मिसअंडरस्टैंड का अर्थ होता है नहीं समझना, तो ये गलत होगा। बी सी आ जाते हैं, our personal and professional lives, ये महत्वपूर्ण है। अवर, ये हमें इस क्वेश्चन में एक दिक्कत दिख रही है, इस वेबसाइट ने ये शायद क्वेश्चन जो है ये ठीक से, इसमें कोई गलती है। तो सी जो चॉइस है ये हमारे हिसाब से चॉइस ही गलत है, इनकम्प्लीट है सेंटेंस। और डी ऑल the above, तो डी तो हो नहीं सकता बिकॉज बी गलत था और ए हमें सही लग रहा है, तो चारों में से ए सही लग रहा है तो हम ए को चूज करेंगे। नेक्स्ट आ जाते हैं सेकंड क्वेश्चन पे, कम्युनिकेशन स्किल्स इंक्लूड। इस क्वेश्चन जब हम पढ़ रहे थे तो ये भी क्वेश्चन हमें कुछ गलत लग रहा है इस वेबसाइट पर। क्यों गलत लग रहा है हम समझाते हैं आपको। कम्युनिकेशन स्किल्स में क्या क्या इंक्लूड होता है, ये हमारी शायद पहले वीडियो में भी सिमिलर क्वेश्चन था। पहला चॉइस दिया है द वर्ड्स वी स्पीक, हमारे हिसाब से सही है। कम्युनिकेशन स्किल्स में जो हम शब्द कहते हैं वो होना, वो इंक्लूड होता है। दूसरा है our bodily movements and facial expressions, हमारे शरीर के पार्ट्स के मूवमेंट और हमारे चेहरे के एक्सप्रेशंस, चेहरे के हाव भाव, ये भी सही है। तो ए और बी हमारे हिसाब से दोनों सही है। सी में आ जाते हैं हम, सी लिखा है refuse, misunderstand and manage our emotions, गलत है क्योंकि हम इमोशंस को मिसअंडरस्टैंड करें तो वो कम्युनिकेशन स्किल्स का हिस्सा हो ही नहीं सकता। और चौथा accept and misunderstand emotions, misunderstand शब्द आ गया मतलब नहीं समझना इमोशंस को, तो ये भी गलत होगा। तो हमारे हिसाब से ए और बी दोनों सही है, जबकि इसमें चॉइस नहीं दी गई ए एंड बी बोथ, तो इसीलिए ये क्वेश्चन गलत है। हम फिर भी इसमें अपने हिसाब से वर्ड्स वी स्पीक या our bodily movements, दोनों में से किसी एक को चूज कर लेते हैं और देखते हैं आगे जब हम सबमिट करेंगे तो इसको सही बताता है ये वेबसाइट या गलत बताता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। A person's ability to understand and manage our emotions properly is called. ऐसा व्यक्ति जो अपने भावों को, अपने इमोशंस को समझता हो और मैनेज ठीक से करता हो, उसकी उस एबिलिटी को क्या कहते हैं? ए पर्सन्स एबिलिटी, ऐसा व्यक्ति जो अपने भावों को ठीक से समझे और मैनेज करे, उसकी उस एबिलिटी को क्या कहा जा सकता है? तो चूंकि ये भाव से संबंधित है तो इसीलिए इनकी चॉइसेस को पढ़ते हैं। इंटेलिजेंस कुछ हद तक ये सही है कि ऐसा व्यक्ति इंटेलिजेंट होगा, बट चूंकि भाव शब्द आ गया इसके अंदर तो हम आगे की चॉइसेस को और पढ़ते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक व्यक्ति से संबंधित नहीं हो सकता। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक शब्द यूज होता है जो कंप्यूटर रिलेटेड हो या कोई रोबोटिक रिलेटेड चीज हो, रोबोट रिलेटेड हो, उसके लिए ये शब्द यूज किया जाता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो ये बी तो नहीं होगा। सी इमोशनल इंटेलिजेंस, मेरे हिसाब से सी आंसर सही होगा। ए हम कह रहे थे कुछ हद तक सही क्योंकि उसमें सिर्फ इंटेलिजेंस लिखा है। सी इमोशनल इंटेलिजेंस यानी कि इमोशनली यानी भावनात्मक तौर पे वो व्यक्ति समझदार है, तो वो व्यक्ति अपने भावों को, अपने इमोशंस को समझेगा और उन्हें ठीक से मैनेज भी करेगा। तो मेरे हिसाब से इस क्वेश्चन का आंसर सी होना चाहिए। Next fourth question, an emotionally intelligent person will be able to, एक भावनात्मक तौर पे इंटेलिजेंट व्यक्ति किस चीज में सक्षम होगा, will be able to. पहला, मैनेज देयर इमोशंस, पहला चॉइस है अपने इमोशंस को ठीक से मैनेज करे, ये सही लग रहा है, बिल्कुल सही है। अपने इमोशंस को मैनेज करेगा तभी उसको हम इमोशनली इंटेलिजेंट पर्सन बोल रहे हैं, उसको भावनात्मक तौर पे समझदार व्यक्ति कह रहे हैं। बी चॉइस देखते हैं क्या लिखा है, manage the emotions of others, दूसरों के भावों को भी वो मैनेज ठीक से करे, तो बिल्कुल ये भी सही लग रहा है हमें, ए और बी दोनों ठीक लग रहा है मुझे। सी पे आ जाते हैं, देखते हैं क्या लिखा है, manage their emotions and that of others, मतलब स्वयं के भावों और दूसरे के भावों को भी वो मैनेज कर सके। तो जैसा हमने कहा था ए और बी दोनों ठीक लग रहा है, सी उसके हिसाब से सही आंसर होना चाहिए। डी नन है तो सी इस प्रश्न का सही उत्तर होना चाहिए। नेक्स्ट पांचवा question, employers look for a candidate's dash apart from their skills and qualifications. Employer कौन होता है? जो व्यक्ति जॉब देता है, नौकरी देता है। तो जब आप ITI कंप्लीट करके आप कहीं जाएंगे जॉब के लिए, तो जिसके अं-, अंदर, जिसके नीचे आप काम करेंगे उसे एम्प्लॉयर कहा जाएगा। तो एम्प्लॉयर जब कैंडिडेट को चूज करता है, चुनता है, तो उसमें वो स्किल और क्वालिफिकेशन के अलावा और क्या चीज देखता है? इस प्रश्न का उत्तर, इस प्रश्न का अर्थ ये है। तो पहला देख लेते हैं, मनी, क्या एम्प्लॉयर कैंडिडेट को चुनने से पहले उसका पैसा देखता है? गलत, ये गलत है। बी स्टेटस, क्या उसका स्टेटस देखता है? नहीं, गलत।
C emotional intelligence. तो इसका सही उत्तर मेरे हिसाब से इमोशनल इंटेलिजेंस होना चाहिए, क्योंकि चौथा ऑल the above लिखा है। ऑल the above में मनी और स्टेटस भी आता है जो गलत है। तो इमोशनल इंटेलिजेंस, उसका भावनात्मक, उसकी जो इंटेलिजेंस है, उस, उसकी बुद्धि को वो देखता है जब वो किसी को जॉब देगा स्किल्स और क्वालिफिकेशन के अलावा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं, छठवें क्वेश्चन पे। तो सिक्स क्वेश्चन है, person with high emotional intelligence, एक ऐसा व्यक्ति जिसकी इमोशनल इंटेलिजेंस बहुत हाई हो, वो व्यक्ति उसमें क्या ऐसे गुण होंगे? <clears throat> I am sorry, एक ऐसा व्यक्ति जिसके, जिसमें हाई इमोशनल इंटेलिजेंस है, उसमें क्या गुण होंगे, इसको भी हम देख लेते हैं। पहला लिखा है a lot of negative qualities, negative qualities उसमें बहुत सारी होंगी, नहीं गलत, ये तो पहला तो गलत है। दूसरा ईगो, ईगो मतलब ईगो का अर्थ होगा कि वो व्यक्ति बहुत ज्यादा प्राउड हो या उसमें बहुत ज्यादा ईगो हो। तो बेसिकली एक अच्छा इमोशनल इंटेलिजेंट व्यक्ति में तो ईगो नहीं होना चाहिए, उसे तो सौम्य होना चाहिए। C lot of positive qualities, मेरे हिसाब से सी सही उत्तर होना चाहिए इसका। A person with high emotional intelligence has lot of positive qualities. और चौथा उत्तर है ए जॉब, नौकरी। तो इमोशनली इंटेलिजेंट व्यक्ति के पास जॉब बिल्कुल सही, ये भी हो सकता है सही उत्तर, but lot of positive qualities मेरे हिसाब से इसका ज्यादा सही उत्तर है। नेक्स्ट आ जाते हैं, person with high emotional intelligence can, person जिसके, एक ऐसा व्यक्ति जिसके पास इमोशनल इंटेलिजेंस ज्यादा हो, वो क्या क्या कर सकता है। तो चारों चॉइसेस को पढ़ते हैं। Work well in teams, team में अच्छे से काम कर सकता है, सही है। जिसके पास भावनात्मक तौर पे जो इंटेलिजेंट है वो टीम्स में सफलतापूर्वक कार्य कर सकता है, वर्क वेल इन टीम्स, ये सही है मेरे हिसाब से। B deal with stressful situations, भावनात्मक तौर पे जो इंटेलिजेंट व्यक्ति होगा वो जरूर स्ट्रेसफुल सिचुएशन को अच्छे से डील कर सकेगा, दूसरा भी सही लग रहा है मुझे। तीसरा हैव ए पॉजिटिव एटीट्यूड, उसमें सकारात्मक एटीट्यूड होगा, पॉजिटिव एटीट्यूड होगा, ये भी सही लग रहा है। तो इस क्वेश्चन का आंसर मेरे हिसाब से डी होना चाहिए, ऑल the above. Next आठवां question, when something good happens to us we feel dash. जब हमारे साथ कोई अच्छी चीज हो तो हमें कैसा महसूस होता है, हमें कैसा फील होता है। पहला देखते हैं, फर्स्ट चॉइस है इरिटेटेड, गलत। जब हमारे साथ कोई अच्छी चीज हो गई तो हम इरिटेटेड यानी कि चिड़चिड़े थोड़ी महसूस करेंगे, तो पहला क्वेश्चन, पहला चॉइस गलत। बी एंग्री, जब अच्छी चीज होगी तो क्या हम गुस्सा रहेंगे? नहीं, गलत, बी भी गलत है। तीसरा नेगेटिव इमोशंस लाइक एंगर, क्या कोई अच्छी चीज हमारे साथ हो तो हमें क्या हमारे में कोई नेगेटिव इमोशंस आएंगे या नकारात्मक सोच आएगी? नहीं, गलत। सी भी गलत है। D positive emotions like happiness, जब हमारे साथ कोई अच्छी चीज होगी तो हम हमें पॉजिटिव इमोशंस आएंगे, यानी सकारात्मक हमें भाव आएंगे, जैसे कि खुशी। तो आठवें क्वेश्चन का मेरे हिसाब से डी सही उत्तर होना चाहिए। नेक्स्ट नौवां question, the first step to manage emotions. Emotion को मैनेज करना, यानी हम में कोई इमोशन आए तो उसको हम किस तरह से हम हैंडल करेंगे, मैनेज करेंगे, उसका पहला स्टेप क्या होना चाहिए? पहला स्टेप क्या होना चाहिए? इस इस क्वेश्चन का अर्थ यही है कि पहला स्टेप इमोशन को मैनेज करने के लिए क्या होना चाहिए। एक्स पहली चॉइस है एक्सेप्ट एंड अंडरस्टैंड इमोशंस। मेरे हिसाब से तो ये ठीक लग रहा है कि पहला स्टेप होना चाहिए पहले हम इमोशन को ग्रहण करें और उसको समझें। मेरे हिसाब से ए सही लग रहा है। फिर भी हम आगे की चॉइस देखते हैं। एक्सप्रेस इमोशंस, पहला स्टेप बिना उसको ग्रहण और समझे हम एक्सप्रेस कर दें, ये गलत लग रहा है मुझे बी। सी मैनेज इमोशंस, तो first step to manage emotions is to manage emotions, ये तो गलत होगा because manage emotions को ही करने के लिए हमें पहला स्टेप पूछा जा रहा है, तो सी भी गलत लग रहा है। और डी नन, नन इसलिए नहीं होगा क्योंकि ए हमें ठीक लग रहा था कि पहला स्टेप इमोशंस को मैनेज करने के लिए, भावों को मैनेज करने के लिए उसे ग्रहण करना और उसे समझना, तो एक्सेप्ट एंड अंडरस्टैंड इमोशंस यही सही उत्तर होना चाहिए। और अंतिम प्रश्न, नेगेटिव इमोशंस इंक्लूड, नकारात्मक भाव इनमें से क्या-क्या इंक्लूड करते हैं, इनमें से कौन-कौन से नकारात्मक भाव हैं? पहला एंगर, मेरे हिसाब से ये सही उत्तर है। ए एंगर, एंगर गुस्सा एक नकारात्मक भाव है। बी स्ट्रेस, स्ट्रेस बिल्कुल सही है, स्ट्रेस भी एक नकारात्मक भाव है। तीसरा सैडनेस, दुख, ये भी एक नकारात्मक भाव है। तो जब तीनों नकारात्मक भाव है, चौथी चॉइस दी हुई ऑल the above, तो मेरे हिसाब से इस प्रश्न का उत्तर भी डी ऑल the above होना चाहिए। अब हम इस क्विज को सबमिट करते हैं और देखते हैं कि ऊपर दिए कुछ आंसर्स हमारे कौन-कौन से सही हैं और कौन-कौन से गलत हैं। तो आप देखेंगे कि ये देखिए, हमने आपको पहले ही बताया था कि ये इस वेबसाइट ने कुछ गलत इसमें लिखा है, because हमारे हिसाब से ये सी आंसर सही है कि एक पर्सन जिसमें हाई इमोशनल इंटेलिजेंस है उसके अंदर बहुत सारी अच्छी क्वालिटीज होंगी। और उसके ऊपर देख लेते हैं पहला, पहला भी हमने आपको बताया था कि इन्होंने ये इनकम्प्लीट है, सी इनकम्प्लीट है, our personal professional life, ये क्वेश्चन ही इनकम्प्लीट है, इसलिए शायद ये इसका उत्तर गलत दिखा रहा है, जबकि ये महत्वपूर्ण है कि हम इमोशंस को एक्सेप्ट करें, अंडरस्टैंड करें, उसको ठीक तरीके से मैनेज करें। ये आंसर हमारे हिसाब से इस क्वेश्चन का सही है। तो स्टूडेंट्स, ये जो था ये कम्युनिकेशन स्किल्स का ये दूसरा वीडियो था जिसमें हमने अगले कुछ प्रश्नों के सेट को आपको समझाया। अब हम और वीडियोस हम अपने यूट्यूब चैनल में डालते जाएँगे, जिसमें सारे टॉपिक्स कवर हों, जो हमने बताया आपको सबसे पहले कि आपके Employability Skills 2nd year में इंग्लिश लिटरेसी के क्वेश्चंस भी आ सकते हैं, IT literacy के भी आ सकते हैं, कम्युनिकेशन स्किल्स जो अभी आपने ये सेकेंड वीडियो देखा, एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स और सस्टेनेबल करियर्स। हम सभी टॉपिक्स पे जो क्वेश्चंस इस वेबसाइट पे दिए हैं उन्हें हम इसी प्रकार से समझाते हुए वीडियोस डालेंगे। आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और यदि आप ITI नहीं कर रहे हैं और आपकी पहचान में कोई व्यक्ति ITI कर रहा है और वो सेकेंड ईयर में है और वो बहुत जल्द ITI की परीक्षा देने वाला है, तो ये Employability Skills के वीडियोस उस तक ज़रूर पहुंचाएँ ताकि ऐसा छात्र लाभान्वित हो सके। धन्यवाद।